हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ेंगे 11th class की POLITICAL SCIENCE जो है उसका चैप्टर 3 और उसका जो टॉपिक है RESERVATION OF CONSTITUENCIES, उसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसीज में रेशन, RESERVATION जो है वो किस प्रकार से अलॉट करी जाती है और किसके द्वारा अलॉट करी जाती है और ये RESERVATION जो है वो किस किस को प्रोवाइड हुई है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली। क्लियर है? तो सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है ये जो सिस्टम होता है RESERVATION का, इसमें जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोटर्स होंगे, मतलब जिनकी एज जो है वो अडल्ट्स कहलाते हैं, मतलब अबव 18 है, वो क्या कर सकते हैं, वो सभी एलिजिबल हैं किसके लिए, वोट करने के लिए। लेकिन यहाँ पर बताया गया है जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से या एक सोशल सेक्शन से, उनके लिए कुछ सीट्स जो हैं वो रिज़र्व रखी जाती हैं। मतलब हम लोग पर्टिकुलर कम्युनिटी की बात कर सकते हैं, जैसे एस सीज हो गए, एस टीज़ हो गए, वुमेन भी हो सकते हैं वो, ठीक है। तो उनके लिए कुछ सीट्स जो हैं वो रिज़र्व रखी जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया यहाँ पर ये जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसने RESERVATION प्रोवाइड करी है कुछ सीट्स की, कहाँ कहाँ पर, लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज जो होती हैं उसमें और लोकसभा की मेंबरशिप में शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए कुछ सीट्स जो हैं वो रिज़र्व रखी हुई हैं। Then उसके बाद अगर हम लोग बात करें थर्ड पॉइंट की, तो थर्ड पॉइंट में बताया गया ये जो RESERVATION OF CONSTITUENCIES है, मतलब RESERVATION का ये जो सिस्टम है उसमें फर्स्टली जो एक मतलब, अ, बनाया गया था कि ये RESERVATION कितनी देर के लिए हो सकती है, वो एक पीरियड बनाया गया था, 10 इयर्स का पीरियड था, जिसमें ये बताया गया था उसने बहुत ही सक्सीड किया, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के, अ, मतलब सक्सेस मिली उसको। Then उसके बाद इसको एक्सटेंड कर दिया गया, कब एक्सटेंड कर दिया कि कब तक एक्सटेंड कर दिया गया, 2020 तक, मतलब अभी तक ये जो RESERVATION है वो इनको एस टीज़ को और एस टीज़ को मिल रही है। क्लियर है? Then उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है उसमें ये बताया गया है कि हमारा जो इंडियन पार्लियामेंट है उसने ये डिसीजन जो है वो एक्सटेंड करने के लिए फर्दर भी ले सकता है जब ये RESERVATION का पीरियड जो है वो ख़त्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आगे हम लोग नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं। अगर आप लोगों को समझ में आ गया है then तब भी कमेंट करिए, अगर नहीं समझ में आया, जो भी जहाँ से भूल जाता है या जहाँ से आप लोगों को थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है समझने में, वहाँ से मुझे बता दीजिएगा। ओके, then next है यहाँ पर कौन पर्सन होता है जो कॉन्स्टिट्यूएंसी में सीट्स जो है वो रिजर्व रखता है और किस बेसिस पर ये डिसीजन जो है वो लिया जाता है। सबसे पहली बात कि ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी से जितनी सीट्स रिजर्व रखने का जो सिस्टम होता है वो उस बॉडी को क्या कहते हैं, डीलिमिटेशन कमीशन कहा जाता है, जो RESERVATION सीट्स जो है वो क्लियर करता है या बताता है कि इतनी सीट्स एससी की हैं, इतनी सीट्स एसटी की हैं, ठीक है, विमेन की हैं। इस तरह से भी वो मतलब एक बॉडी जो है वो डिसाइड करती है कि कितनी सीट्स जो हैं वो रिजर्व होनी चाहिए एक एरिया से।
Then delimitation commission जो है वो किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? ये अपॉइंट किया जाता है जी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। और डीलिमिटेशन कमीशन जो है कहीं ना कहीं ये भी इलेक्शन कमीशन के अंडर ही वर्क करता है। क्लियर है, ये चीज़ बात याद रखना आपने, ठीक है। यहाँ पर बताया गया कि ये किसके कोलैबोरेशन में वर्क करता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ कोलैबोरेशन में वर्क करता है, मतलब वर्क टुगेदर, ये दोनों इकट्ठे ही काम करते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और साथ में डिलिमिटेशन कमीशन जो है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है इसको अपॉइंट करने का पर्पस क्या है, ताकि पर्टिकुलरली कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसीज की कितनी बाउंड्रीज हैं, वो कौन से एरिया तक सीमित हैं, या फिर यहाँ पर कि कित-, एक कंट्री में कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो हैं वो होनी चाहिए, ठीक है, इसलिए इसको अपॉइंट किया जाता है। और उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कितनी सीट्स जो हैं वो एस टीज़ के लिए होनी चाहिए, कितनी सीट्स एस सीज़ के लिए होनी चाहिए और कितनी वुमेन के लिए होनी चाहिए। क्लियर है। Then next यहाँ पर बताया गया है एक कोटा जो है, कोटा ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है वो क्या करता है, RESERVATION देता है कहाँ पर, हर एक स्टेट को, जो कि फिक्स्ड होता है किस पर, मतलब उस स्टेट में कितना प्रपोर्शन एस सीज का है, कितना प्रपोर्शन एस टीज का है एक पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर, उसी, उसी के बेसिस पर RESERVATION जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूएंसीज को, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को प्रोवाइड होती है। क्लियर है। The next point में बताया गया है जब बाउंड्रीज बना दी जाती हैं कि एक कॉन्स्टिट्यूएंसी का एरिया इतना है, कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप लोग लिटिल बिट हम लोग ये बोल सकते हैं एक पर्टिकुलरली डिस्ट्रिक्ट या फिर आ, कुछ एरिया वाइज हम लोग लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर बताया गया जब बाउंड्रीज फिक्स हो जाती हैं, डिलिमिटेशन कमीशन जो है उसकी कंपोजिशन के बारे में सोचता है, देख रेख करता है कि हाँ यहाँ पर इस बाउंड्री के अंदर कितने लोग जो हैं वो होने चाहिए, कितनी पॉपुलेशन इसमें कंपोजिट होनी चाहिए एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के अकॉर्डिंगली। जितनी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में मेंबरशिप होगी सेम प्रोपोर्शन में दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी उतनी ही मेंबरशिप इंक्लूड हो सकती है, उसके अलावा नहीं हो सकती है। क्लियर है। The next यहाँ पर बताया गया है कि जो भी constituencies highest proportion of scheduled tribes और हाईएस्ट प्रोपोर्शन ऑफ शेड्यूल कास्ट के लोग होंगे वहाँ पर, तो उसी के बेसिस पर उनको रिजर्व्ड सीट जो हैं वो भी प्रोवाइड होंगी, उतनी ही उनको मतलब सीट्स जो हैं वो प्रोवाइड होंगी। नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि अगर हम लोग बात करें शेड्यूल कास्ट की, तो डिलिमिटेशन कमीशन जो है वो दोनों थिंग्स को बराबर लेके चलता है। मतलब कि एक कॉन्स्टिट्यूंसी में अगर हायर प्रोपोर्शन जो है वो शेड्यूल कास्ट का है पॉपुलेशन बेसिस, तो इससे क्या होगा, लेकिन ये जो एक कॉन्स्टिट्यूंसीज का स्प्रेड है, मतलब अलग-अलग रीजन में अलग-अलग स्टेट्स में कॉन्स्टिट्यूंसीज अलग-अलग बेसिस से डिवाइड होंगी, मतलब पॉपुलेशन का प्रोपोर्शन जो है वो अलग-अलग होगा, डिफ्रेंशिएट हो सकता है। और साथ ही जिस बेसिस की वहाँ पर पॉपुलेशन होगी, चाहे वो एस सीज हैं या एस टीज़ हैं, RESERVATION भी उसी के अकॉर्डिंगली ही प्रोवाइड होगी। और यहाँ पर ये बताया गया RESERVATION जो उनको है वो एस के प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंगली ही उनको प्रोवाइड होगी थ्रू आउट द कंट्री। जैसा कि अगर मतलब यूपी स्टेट में या फिर हम लोग बोल सकते हैं केरला या अनदर स्टेट कोई भी ले लो, जे एंड के ले लो, वहाँ पर जो एस की RESERVATION होगी सेम प्रोपोर्शन उनको जो है वो दूसरी स्टेट में भी उनको वैसा ही मिलेगा। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and may God bless you all.